Hello everyone, welcome back. हमारा introduction पार्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, तो हम एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है। तो चैप्टर फर्स्ट की exercise1.1 शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, is zero a rational number and if it is write it in P by Q form where P and Q are integers and Q is not equal to zero. ये देखो कुछ भी नहीं है, ये हमारी रैशनल नंबर्स की डेफिनेशन ही तो है, हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। ज़ीरो क्या एक रैशनल नंबर होगा? ऑफ कोर्स होगा, क्योंकि आप ज़ीरो को ज़ीरो बाय वन लिख सकते हैं ना। रैशनल नंबर की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या होता है कि p by Q की फॉर्म में लिखना है, p and q दोनों इंटीजर्स होने चाहिए और q यानी जो डिनोमिनेटर में है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है डिनोमिनेटर में ज़ीरो maths में डिफाइन नहीं होता, ठीक है। तो वन डिनोमिनेटर में तो वन है ना, ये इक्वल टू ज़ीरो नहीं है ना, न्यूमिनेटर में ज़ीरो तो हो सकता है ना, तो ये p हमारा यहाँ क्या आ जाएगा ज़ीरो एंड q आ जाएगा वन, ठीक है। तो p q by q की फॉर्म में हमने लिख दिया where p and q zero and one आपके इंटीजर्स हैं एंड q आपका यानी जो वन है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं है, इसका मतलब ज़ीरो एक रैशनल नंबर होगा, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर आपको क्या करना है, find six rational numbers between three and four, ठीक है। आपको सिक्स रैशनल नंबर्स निकालने हैं थ्री एंड फोर के बीच में। तो आपका हमें ऐसा क्वेश्चन सेम, अ, उसमें कर चुके हैं इंट्रोडक्शन पार्ट में, एग्जाम्पल था हमारे पास, तो सेम आपको वैसे ही करना है क्या कि आपको डिनोमिनेटर को सेम बनाना है, ठीक है। पर डिनोमिनेटर को सेम बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो अभी देखिए डिनोमिनेटर हमारे यहाँ वैसे सेम है, क्या है वन है ना, वन, बट वन एक बहुत छोटा नंबर है, तो हम क्या कर सकते हैं थ्री और फोर के बीच में यहाँ हम रैशनल नंबर्स को नहीं निकाल पाएंगे, तो हम क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे किसी सेम नंबर से और उसी से डिवाइड करेंगे। तो मैं थ्री को मल्टीप्लाई कर रही हूँ टेन से और टेन से ही डिवाइड, ठीक है, and four into ten divided by one into ten. तो आपके पास जो नंबर आ गया वो क्या नंबर आ गया, thirty upon ten and forty upon ten. अब आप इसके बीच में नंबर्स निकाल सकते हो ना, कौन कौन से नंबर आएंगे, thirty one upon ten, thirty two upon ten, thirty three upon ten, thirty four upon ten, thirty five upon ten, thirty six upon ten, सभी इसके बीच में है ना, thirty seven, thirty eight, thirty nine, ये सभी आप कोई भी इनमें से सिक्स नंबर रैशनल नंबर जो इन दोनों के बीच में आते हैं आप लिख सकते हो, ठीक है। तो आपको सिक्स की जगह यहाँ कितने भी नंबर पूछ सकता है, हमने डिस्कस भी किया था पहले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, find five rational numbers between three by five and four by five, ठीक है। आप अपनी मर्जी से किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करके और डिवाइड करके देख सकते हो कि बीच में फाइव रैशनल नंबर्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ठीक है। अगर नहीं आ रहे हैं तो आप दूसरे नंबर से ट्राई करना। अब हम करते हैं three by five and four by five के बीच में आपको रैशनल नंबर्स फाइंड आउट करने हैं। फाइव बहुत सेम डिनोमिनेटर है हमारे पास, बट इसमें कोई आपके पास नंबर रैशनल नंबर ऐसे नहीं निकाल पाओगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दोबारा से किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करना पड़ेगा, डिनोमिनेटर को बड़ा बनाना पड़ेगा। तो कैसे करोगे, थ्री इंटू, चलो हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है, and four into twelve upon five into twelve, ठीक है। ये क्या आ गया, थर्टी सिक्स अपॉन सिक्सटी, और ये क्या आ गया हमारे पास, फोर्टी एट अपॉन सिक्सटी, ठीक है। तो thirty six upon sixty and forty eight upon sixty, इन दोनों के बीच में हम five rational number easily find out कर सकते हैं। आप कोई भी लिख लीजिए, thirty seven upon sixty, thirty eight upon sixty, कोई भी लिख सकते हो, forty one upon sixty, forty five upon sixty, forty seven upon sixty, forty two upon sixty, ठीक है। आप जो चाहो वो फाइव रैशनल नंबर्स लिख सकते हो, ठीक है। आप बहुत सारे मिल जाएंगे आपको इसमें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारे पास ये फोर्थ क्वेश्चन है जिसमें आपको ट्रू और फॉल्स बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है और कौन सी गलत है, ठीक है। थ्री स्टेटमेंट्स है हमारे पास। फर्स्ट है every natural number is a whole number, every natural number is a whole number. अब आपको पता है नेचुरल नंबर्स कौन से होते हैं, जो वन से शुरू होते हैं, one two three and so on. और होल नंबर्स कौन से थे हमारे पास, जो जीरो से शुरू होते थे, ठीक है ना। तो हर एक नेचुरल नंबर क्या होल नंबर होगा? होगा ना, आपको देखने से पता चल रहा है ये नंबर इसके अंदर कंटेन्ड है, है ना। तो यस दिस इज ट्रू। तो every integer is a whole number. Integers कौन से थे, देखो नंबर लाइन ड्रॉ की थी ना हमने, zero one two with negative numbers थे ना। होल नंबर कौन से थे, जो जीरो से शुरू होने वाले, तो यार नेगेटिव नंबर्स नहीं थे ना। तो क्या कह रहे हैं, क्या हर एक इंटीजर होल नंबर होगा? नहीं होगा, फॉल्स। क्यों? क्योंकि जो भी नेगेटिव नंबर्स हैं वो होल नंबर तो होते ही नहीं, ठीक है। इसके बाद आता है हमारे पास third, every rational number is a whole number. क्या हर एक रैशनल नंबर होल नंबर होगा? रैशनल नंबर की डेफिनेशन अभी की थी, वो सभी नंबर्स जो p बाई क्यू की फॉर्म में लिखे जा सकते हों, where p and q both are integers, where q is not equal to zero, ठीक है। वो हमारी रैशनल नंबर की डेफिनेशन थी। और होल नंबर वही zero one two and so on. तो हमें कोई एक रैशनल नंबर ले लेते हैं, कौन सा हमने रैशनल नंबर मान लीजिए वन बाई फाइव ले लिया, ठीक है। हमने एक वन बाई फाइव नंबर ले लिया, ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है, क्यू हमारा जीरो नहीं है, तो ये हमारे पास एक रैशनल नंबर है, ठीक है। क्या ये होल नंबर होगा? नहीं होगा ना, क्योंकि वन बाई फाइव यहाँ नहीं होता, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट हमारी क्या है, फॉल्स, ठीक है। तो एवरी नेचुरल नंबर एक होल नंबर होता है, बट एवरी इंटीजर या एवरी रैशनल नंबर कभी भी होल नंबर नहीं होता, ठीक है। तो आपकी यहाँ 1.1 एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। अगर आपको अभी इसमें कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखना, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, समझ आई, तो please do like, subscribe and share. Thank you so much.